Hi guys, Gaming Bhaiji में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आप लोग जानते ही होंगे कि 28 फरवरी 2018 की रात 11:50 पर रियल क्रिकेट 2018 का बेटा वर्जन रिलीज हो चुका है। आप लोगों ने इस गेम को खेला भी होगा। गेम बहुत अच्छा है। इस गेम जैसे फीचर आज तक किसी मोबाइल क्रिकेट गेम में नहीं आए हैं। हालांकि बात की जाए WCC2 की, तो इसकी रिलीजिंग डेट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन अभी हम लोगों को प्राप्त नहीं है। हो सकता है WCC2 में इससे भी ज्यादा फीचर हम लोगों को मिल जाए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे रियल क्रिकेट 2018 के कुछ खास फीचर जो इस गेम को बाकी गेमों से बिल्कुल अलग बनाते हैं। तो आज की इस वीडियो को आप पूरा देखना। उससे पहले यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो नीचे जाकर लाल बटन को दबाकर कर लें सब्सक्राइब, साथ में दबा दें घंटे के बटन को। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, इस गेम में मिलने वाले फीचर जो इस गेम को बाकी मोबाइल क्रिकेट गेमों से बिल्कुल अलग बना देते हैं, उसमें पहले नंबर पर आता है इसमें मिलने वाले कैमरा एंगल। रियल क्रिकेट 2018 में हम लोगों को विभिन्न प्रकार के कैमरा एंगल मिल जाते हैं। इसमें जो मुख्य कैमरा एंगल है वो है तीन प्रकार के बैटिंग कैमरा एंगल, दो प्रकार के बॉलिंग कैमरा एंगल। जो बैटिंग कैमरा एंगल है उसमें आप लोगों को एक हेलमेट कैमरा व्यू मिल जाता है, जिसको आप, आप यूज करते हैं तो आपको ऐसा लगता है जैसे आप स्टेडियम में खड़े होकर बैटिंग कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर आता है इसमें मिलने वाले टूर्नामेंट। हम लोगों को फिलहाल रियल क्रिकेट 2018 में 10 टूर्नामेंट मिल रहे हैं, जिसमें से 8 टूर्नामेंट अवेलेबल हैं, जबकि 2 कमिंग सून हैं। इस गेम में हम लोगों को अंडर 19 वर्ल्ड कप से लेकर डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग सब कुछ मिल जाते हैं। तीसरे नंबर पर आता है इसमें मिलने वाली कमेंट्री। इसमें हम लोगों को दो प्रकार की कमेंट्री मिल जाती है। पहली है हिंदी कमेंट्री, दूसरी है इंग्लिश कमेंट्री। इंग्लिश कमेंट्री आपको डिफॉल्ट मिलेगी, जबकि हिंदी कमेंट्री आप लोगों को डाउनलोड करनी पड़ेगी। अब बात करते हैं इस गेम में कुछ कमियों की। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैंने आप लोगों को रियल क्रिकेट 2018 की कमियों के बारे में बताया हुआ है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, इस गेम में जो कमियां लगी वो है थर्ड अंपायर की वर्किंग। बिल्कुल थर्ड क्लास फोर्थ क्लास की क्वालिटी आप लोगों को इसमें मिलेगी। ना कोई स्लो मोशन है, ना कोई रिपीट रिपीट रिप्ले आपको दिखाई देता है। डायरेक्टली आपको निर्णय दे दिया जाता है आउट या not out का। दूसरे जो मेरे को लगे इसके ग्राफिक्स वो काफी स्लो हैं। आप एक बार WCC2 को खेल कर देखना, उसके ग्राफिक्स काफी फास्ट है as comparison to real cricket 2018, जो इसको रियलिस्टिक व्यू पर इफेक्ट डालते हैं। काफी नकली लगते हैं जब वो स्लो मोशन में होता है। तीसरे नंबर पर आता है running between the wicket. Running between the wicket बहुत ही स्लो है। एक रन लेने के बाद दूसरा रन के लिए जब बैट्समैन मुड़ता है तो काफी समय लेता है। इस बीच रन आउट होने के चांस बढ़ जाते हैं।
चौथे नंबर पर आता है गेम का कंट्रोल। मेरे को कंट्रोल बिल्कुल ही बेकार लगा। इजी मोड पर भी खेलते समय 10 ओवरों में केवल पचानवे रन बनते हैं और जब हम बॉलिंग करते हैं तो हम लोगों को बहुत ही चौके छक्के पड़ते हैं, जो कि गेम को बहुत ही फेक बना देता है। पांचवें नंबर पर मेरे को इसकी कमेंट्री में दोष लगा। कई बार कमेंट्री बहुत ही बेकार क्वालिटी की होती है, बार बार कहा जाता है कि आउट हो गया, आउट हो गया, हालांकि उसमें सिक्सर लग, भी लग जाता है। तो कमेंट्री बहुत ही थर्ड क्लास की है। तो गाइज उम्मीद करते हैं कि ये बेटा वर्जन है, जब फुल वर्जन आएगा तो ये सारे बग निकाल दिए जाएंगे, बग फ्री और बहुत ही अच्छा मोबाइल क्रिकेट गेम हम लोगों को खेलने के मिल जाएगा। हालांकि फिलहाल के समय का ये number one mobile cricket game है, लेकिन उम्मीद की जा सकती है कि WCC2 की जो अपडेट आएगी वो इस गेम से काफी अच्छी होगी। फिलहाल वो तो टाइम ही बताएगा अपडेट कैसी होगी WCC2 की। फिलहाल तो यही गेम है, हम इसको ही खेलकर आनंद प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप लोगों को, रियल क्रिकेट 2018 गेम कैसा लगा कमेंट में कर कर मेरे को बता दें। और आप लोगों को बता दूं कि WCC2 की कोई भी इंफॉर्मेशन अभी हम लोगों को प्राप्त नहीं है। मैं झूठी खबर आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं दूंगा। जब भी मेरे को कोई इंफॉर्मेशन मिलेगी मैं आप लोगों को तभी वीडियो के द्वारा बता दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ में दबाएं घंटे के बटन को, अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय और हैप्पी होली।